तो इसके मदमिद्ट की माइए तो क्या हाल एर अप सब लोग के उमीद कवता हूं सब बढ़ीया होगा तो यह वीडियो की शुरूआत कर लेते हैं गौडलाइक के साथ तो Godlike Bootcamp पर जब Godal Beach में Roaster का Announcement होने वाला था उसके रिगार्डिंग याव जो शूट चल रहा था तो वहां के थोड़े फोटर शूट के Behind the Scene और काफी फन व्लॉग फीचरिंग क्रॉंटान में देखने को मिला जिसका पूरा व्लॉग आपको नियो के चैनल पर मिल जाएगा एन इसी व्लॉग में नियो के सरपर याए 300K का डिजाइन भी देखने को मिला और नोटेश दा फ़नी कॉमेंट सोचो कर तीन मिलियन होता तो आइब्रोस कहां होती एन यार गॉड लाइक e-sports रोश्टरे ट्रेलर ट्रेंडिंग सेक्शन में हैश्टेक 25 देखने को मिला अब बात कर लेते हैं डाइनमो के बारे में तो वीडियो के स्टार्टिक में हमने व्लॉग्स की बात करी थी और आपको याद होगा कि कुछ टाइम पहले डाइनमो रश्य गए वे थे फॉर्सम ब्रेक तो उन्होंने वाँ पर व्लॉग शूट किया था और आज शाम पाँच विज उनका रेश्य टोर का एपिसोड वन हमें देखने को मिलेगा उनके सेकेंड चैलेंज डाइनमो व्लॉग्स पर और सो डाइनमो जल्दी 10 मिलियन सब्सक्राबर्स हिट कवने वाले हैं और ये इस कोईंग तो बीजमाई गेम तो हिट 10 मिलियन फैन फॉलोविंग अब बात कर लेते हैं TSM FTX के बारे में अब बात कर लेते हैं बीजमाई के बारे में तो बीजमाई के रिगाडिंग यार काफी लोगों ने दो स्पैम्स किये थे क्योंकि C1S1 का कॉनकररर फ्रेम यार बहुत ही बेसिक है जबकि PUBG माईल गेम में काफी यूनीक था तो थू लीक्स मुझे बात पता चली कि C1S2 में कॉनकररर फ्रेम स्लाइट चेंज हो रहा है और वो कुछ इस तरह का दिखने वाला है वेल बेटर देन C1S1 नमबर टू वास बीजमय लाइट बीजमय लाइट के रिगार्डिंग यार काफी स्पैम चल रहा था इनफ़ेक्ट बीजमय के न्यू इवेंट की लाइफ चैट में पूरे टाइम बीजमय लाइट का स्पैम था इसके चलते मेरी जब कुछ क्रियेटर्स से बात हुई तो मोशली क्रियेटर्स का यार यही रिस्पॉंड था कि क्राफटन की तरफ से इसके रिगार्डिंग कोई भी रिस्पॉंस नहीं है बट वहीं कुछ क्रियेटर्स का यह कहना है कि बीजमाय इसके बाद शायद क्राफटन बीजमाय लाइट पर काम करें वेल सोर्थ रूद बट इस बात से ये तो कंफर्म्ड है कि बीजमाय लाइट या तो नहीं आएगा या फिर अगर कुछ परफसेंट चांसेज है भी जैसा कि कुछ क्रेटर्स कह रहे हैं तो फिर यार बीजमाय इसके बाद ही होगा अगर कुछ होना भी होगा अब बात कर लेते हैं PUBG न्यू श्टेट के बारे में तो PUBG न्यू श्टेट का सेकेंड एलफा टेस्ट चाल हुआ चुका है यह एलफा टेस्ट कल शाम से चाल हुआ जो चलेगा कल यानी संडे तक के प्लेयर्स एक साथ हमें देखने को मिलेंगे ये थ्री येस की पार्टनर्शिप है अब बात कर लेते हैं रॉनक के बारे में तो आफटर लॉंग टाइम रॉनक भी हमें ऑफिशली वापस देखने को मिले यूट्यूब पर विटर टाइटल पासवर्ड याद आ गया अब कर लेता है एं तो करेंटली टीम सौल काफी न्यूह टेक्निक ट्राइख कर रही है जिसमें कुछ सक्सेश्फुल हो रही हैं तो कुछ फेल एंस पर काफी लोग प्लेयर्स को ब्लेम कर रहे हैं एंस इस पर रिसपॉंड करते कि अगर किसी को ब्लेम करना चाहरे हो तो इंको करो कॉस वो प्लेयर्स पर प्रेशर डाल रहे हैं ट्राइ कवने के लिए नई चीज़ों को एंड प्लेयर्स अच्छा भी कर रहे हैं अगले कुछ दिन तक सभी के लिए मेक और ब्रेक हैं तो थोड़ा पेशन्ट रखो तो बस यार यही थी अच्छी सारी गेमिंग न्यूस इन अबडेट वीडियो पर से ना वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो आप वीडियो के इंडिंग पार्ट को इंजॉय करो बाकि मैं भी चलता हूँ और मिलता हूँ अपसे क मेरा हक है साथ छोड़ूंगा ना तेरे पीछे आउंगा छीन लूंगा या खोदा से मांगलाउंगा तेरे नाल तक दीरा लिखवाऊंगा मैं तेरा बन जाउंगा मैं तेरा बन जाउंगा